JDU के प्रवक्ता, मुख्य प्रवक्ता नीरज जी बोल रहे थे, कल मैं सुन रहा था। मैं उस विवाद में पड़ना नहीं चाहता, लेकिन मैं इतना कहूँगा, जो इन सब बातों के मुखर विरोधी हैं उनको मंदिर जाने वालों से वोट भी नहीं मांगना चाहिए।
नमस्कार, आप देखना शुरू कर चुके हैं Live Cities. मेरा नाम अभिषेक है। RJD MLA फतेह बहादुर सिंह ने पहले मंदिरों को लेकर, मां सरस्वती को लेकर बयान दिया, उसके बाद एक पोस्टर लगाया गया उनके द्वारा, जिसमें उसमें साफ-साफ मंदिरों को लेकर कहा गया था और घंटी बजाने वालों को पाखंडी कहा गया था। तो इसको लेकर जब हमने आनंद मोहन जो पूर्व सांसद हैं उनसे बातचीत की तो उन्होंने कई अन्य बातों को भी कहा। उन्होंने साफ-साफ JDU MLC Neeraj Kumar का समर्थन भी किया है, कई अन्य बातों को भी उन्होंने कहा है और उन्होंने साफ-साफ कहा टीका टिप्पणी नहीं करें। उन्होंने साफ-साफ कह दिया टीका टिप्पणी नहीं करनी चाहिए। तो कई अन्य बातों को भी वो कह रहे हैं। Live Cities से इंटरव्यू में पहले आप वो सुनिए। अच्छा, क्या मंदिर मानते हैं आप? मंदिरों को में भी आप जाते होंगे, लेकिन एक विधायक है फतेह बहादुर सिंह, वो कह रहे हैं मंदिर में जाने वाले घंटी जो बजाते हैं वो पाखंडी है,
हम्म, क्यों नहीं जी? हम्म, देखिए,
पोस्टर भी लगा देते हैं।
धर्म और पाखंड के अन्योन्याश्रय संबंध है। धर्म और डर के भी आंतरिक संबंध है। मैं उस विवाद में पड़ना नहीं चाहता, लेकिन मैं इतना कहूँगा कि JDU के प्रवक्ता, मुख्य प्रवक्ता नीरज जी बोल रहे थे, कल मैं सुन रहा था, मैं यहाँ नहीं था, झारखंड में था। उन्होंने कहा जो इन सब बातों के मुखर विरोधी हैं उनको मंदिर जाने वालों से वोट भी नहीं मांगना चाहिए। बहुत अच्छी बात उन्होंने कही कि जो मंदिर अगर पाखंड का, मानसिक गुलामी का, मंदिर एक श्रद्धा का भी, निष्ठा का भी जगह है। ये व्यक्तिगत धर्म की व्यक्तिगत आज़ादी सबको है, संविधान ने हमको दिया है, उस पर सीमा के बाहर जा कर के टिप्पणी नहीं करना चाहिए।
तो आपने सुना कि पूर्व सांसद आनंद मोहन ने क्या कुछ कहा, कई बातों को उन्होंने कहा है। JDU MLC Neeraj Kumar का समर्थन करते हुए उन्होंने साफ-साफ कहा, जिस तरीके से JDU MLC Neeraj Kumar ने कहा उसकी बातों को उन्होंने कहा है और कई अन्य बातों को भी कहा है। उन्होंने साफ-साफ कहा कि मंदिरों पर टीपा टिप्पणी नहीं करनी चाहिए। तो साफ-साफ वो कह रहे हैं मंदिरों पर टीका टिप्पणी नहीं करनी चाहिए और बचने की सलाह दे रहे हैं इन बातों से। वहीं उन्होंने कई अन्य मुद्दों को लेकर भी Live Cities से बात की है। वो रैली करने वाले हैं, इसी को लेकर आज कुढ़नी में आए हुए थे। 19 जनवरी या 19 फरवरी को वो रैली कर सकते हैं गांधी मैदान में, पटना में बड़ी रैली होगी, ऐतिहासिक रैली होगी। इसको लेकर वो जगह-जगह लोगों से समर्थन मांग रहे हैं, अपील कर रहे हैं। इसी क्रम में वो Muzaffarpur आए थे और लोगों से अपील की गई है ताकि उनकी रैली में आएँ और रैली में जात नहीं, धर्म नहीं, मुद्दों की बात हो सके। तो बने रहिए Live Cities के साथ। हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए, Facebook पेज को लाइक करिए।